Anand Vardhan ji, दो सवाल है आपसे। एक सवाल जयंत चौधरी को लेकर है कि तमाम तरह की आशंकाएं उनके बारे में व्यक्त की जा रही थी, लेकिन उन्होंने आज अपनी तरफ से सारी आशंकाओं को दरकिनार करने की कोशिश की है। तो जयंत चौधरी कितना इंपैक्ट डालेंगे वेस्टर्न यूपी से लेकर अपने प्रभाव वाले दूसरे इलाकों में, खास करके ये पहलवानों का जो आंदोलन हुआ और बाकी मुद्दों को लेकर, किसानों के मुद्दों को लेकर। दूसरी दूसरी बात है कि आज अचानक दो सौ रुपए अनुराग ठाकुर ने ऐलान किया कि दो सौ रुपए कम कर दिए गए सिलेंडर के दाम। ग्यारह सौ तीन की जगह दिल्ली में अब नौ सौ तीन में सिलेंडर मिलेगा। सरकार ये सब करने पर अचानक मजबूर क्यों हो रही है, जबकि कुछ दिनों पहले तक अलग अलग टीवी चैनलों पर बीजेपी के प्रवक्ता और नेता बैठकर बोलते थे कि महंगाई कोई मुद्दा नहीं है। इंडिया गठबंधन के इंपैक्ट को इन सारे मामलों के कॉन्टेक्स्ट में आप किस तरह से देख रहे हैं?
नहीं नहीं, पहली चीज, दूसरा क्वेश्चन पहली बात, मैं, मैं बहुत क्लियर नहीं हूँ।
जी
मेरे हिसाब से जो दो सौ रुपया कम किया गया वो उज्ज्वला सिलेंडर्स पे किया गया। अगर मैं मतलब आ, मैं, दोनों पे है,
जी
दोनों का हुआ है। उज्ज्वला में चार सौ रुपए कम होंगे,
दोनों दोनों पे
चार सौ चार सौ।
हाँ, उज्ज्वला तो और इसमें दो सौ रुपए कम, ठीक है ये तो।
उज्ज्वला में चार सौ कम होंगे। हाँ, दो सौ।
लेकिन अगर अगर सिलेंडर कम होने से आ, मेरे ख्याल में चुनाव जीता जाता तो मोदी जी शायद फ्री में ही सिलेंडर दे देंगे, तो वो कोई आ, ये तो सब सांकेतिक बातें हैं।
हम्म
जयंत चौधरी की जो आपने बात कही, देखिए मैं बार बार एक चीज आप ध्यान रखिएगा, बीजेपी नैरेटिव सेट करने में सबसे ज्यादा तेज है।
हम्म
अभी तक जैसा विवेक जी ने कहा, मैं बिल्कुल सहमत हूं कि इंडिया के अंदर हम पांच लोग बैठे हैं, आपको टाइम देना है, हो सकता है इसी में मेरा कुछ ही लगे कि भाई मीनू जी को आपने ज्यादा टाइम दे दिया, मुझे कम दिया, इसमें भी दिक्कत होती है।
हम्म
तो छब्बीस लोग अगर एक साथ बैठे हैं तो कौन सबसे दाहिनी कुर्सी पे बैठा है, कौन सा सबसे बाईं कुर्सी पे बैठा है, ये बट नेचुरल है, ये कोई ऐसा नहीं है।
हम्म
एक चीज जान लीजिए, मैं मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैं एक डेविल्स एडवोकेट होकर बात कर रहा हूं।
हम्म
नीतीश जी दोनों चीजें, नीतीश जी गठबंधन के आदमी है। नीतीश जी ने जब चाहे वो सेंट्रल में मंत्री नवासी में बनाए गए हो, चाहे अटल जी की सरकार में बनाए, और आज तक वो आज तक बहुमत की सरकार में के पार्ट नहीं रहे हैं कभी भी, वो हरदम गठबंधन की सरकार के पार्ट रहे हैं और उनको गठबंधन की सरकार के कैसे वो है वो नियम कायदे उनको पता है।
हम्म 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 हम्म
नौ अगस्त दो हज़ार बाईस के बाद जब वो एन डी ए से बाहर निकले तब से एक चर्चाएं शुरू हुई और बिना कहे इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि जो जो समस्याएं थी, जैसा विवेक जी कह रहे थे कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे, Akhilesh Yadav, ममता बनर्जी, सब लोग मिलके एक नॉन यूपीए फ्रंट बनाने की बहुत कोशिश कर रहे थे, चंद्रशेखर जी इत्यादि इत्यादि।
हम्म हम्म
उसको कांग्रेस जिन लोगों से बात संवाद नहीं कर सकती थी, नीतीश जी ने उन सारे लोगों से संवाद किया और सारे लोगों से संवाद करके उनको एक प्लेटफॉर्म पे ले आए।
हम्म
लेकिन मेरा ये मानना कि जो कन्वेनर की बात अभी हो रही है कि कन्वेनर नहीं बनाए जाएंगे तो निकल जाएंगे, जो कन्वेनर बनेगा वो देश का राष्ट्र का प्रधानमंत्री नहीं बनेगा, ये आप हंड्रेड परसेंट लिख के ले लीजिएगा कभी।
हम्म।
और वहां पे एक पद नहीं है, वहां पे दो पद है, एक चेयरमैन है और एक कन्वेनर है। जो बातें हो रही हैं वो ये हो रही हैं कि चेयरमैन पे बहुत लोगों की कोशिश है, लेकिन वो कितना सही कितना गलत।
हम्म।
Chairman in all probability Congress के पास जाएगा, चाहे वो सोनिया गांधी होंगी चाहे वो खड़गे जी होंगे, दोनों चीजें कांग्रेस नहीं ले सकती।
हम्म। हम्म।
वो क्या बैलेंसिंग करेंगे क्या नहीं करेंगे ये तो वही पता लगेगा। दूसरी चीज, अगर आप आप क्योंकि हमें परसों तक का इंतजार नहीं, कल शाम को भी बहुत चीजें क्लियर होंगी। जो कल शाम को चार बजे शरद पवार, नाना पटोले और उद्धव ठाकरे की जो है, और जहां शरद पवार खुल के बोलना है उनको, क्योंकि आज शरद पवार के ऊपर भी बहुत से डाउट हो रहे हैं, शरद पवार के ऊपर भी उंगलियां उठाई जा रही हैं, कम से कम नॉन महाराष्ट्र के लोगों के द्वारा।
जी। हम्म।
वही ये क्या है कि आप अजीत पवार से मिलना है, आप कहते हैं कि नहीं नहीं महाराष्ट्र में इस तरह से होता है, लेकिन बाकी जगह इस तरह से नहीं होता है। बाकी जगह अगर आप, आप विरोध में हैं और खास करके इलेक्शन में, तो आपको दिखाना पड़ता है कि आप विपक्ष में खड़े हो।
हम्म।
ये बात मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूं कि एक ध्यान रखिएगा, ये बीजेपी नहीं है, ये एनडीए नहीं है कि यहाँ एक डंडा लेके सबको हाँकने लगे।
हम्म।
यहाँ सब लोग अलग अलग उससे आ रहे हैं।
हम्म।
यहाँ अगर एक तरफ स्टालिन बैठे हुए, देखिए यहाँ चीफ मिनिस्टर की भी तो हैं, ये सब लोग अपने बल पे लीडर हैं।
हम्म।
ये कोई मोदी जी के, के की वजह से या खड़गे जी की वजह से या ममता बनर्जी अपने दम पे ताकत पे है, स्टालिन अपनी ताकत पे है, सोरेन अपनी ताकत पे है, नीतीश अपनी ताकत पे है, आम आदमी वो अपनी आम आदमी पार्टी अपनी ताकत पे है, सी पी एम केरल, इनके पास जो सात आठ दस चीफ मिनिस्टर वो अपनी अपनी ताकत पे है भाई, वो किसी के, के की दया पे नहीं है।
हम्म। जी। हम्म।
बीजेपी में सब दया पे है। और एक नैरेटिव बार बार इसको दबाया जाता है कि नहीं नहीं देखिए बीजेपी ये नहीं रहेगा।
हम्म।
बीजेपी के अंदर जो घमासान हो रहा है उसकी पे चर्चा कितनी देर हो रही है? आप गोदी मीडिया बात करते हैं, हम और आप कितनी देर बात करते हैं, हम और आप कितनी देर बात करते हैं कि बीजेपी की कौन सी स्टेट है जहां पे आपस में एक दूसरे के तलवार निकाल के एक दूसरे का गला काटने के लिए नहीं खड़े हो गए। आप कोई स्टेट ले लीजिए, वो वो uttar pradesh से शुरू होके राजस्थान से होके मध्य प्रदेश हो, हर स्टेट में एक दो नहीं सात सात आठ आठ फैक्शन एक दूसरे की तरफ खींच रहे हैं।
हम्म। जी।
ये सबने ये
मध्य प्रदेश में तो कई तरह की भाजपा की चर्चा है सर, शिवराज भाजपा, महाराज भाजपा और नाराज भाजपा।
नहीं, आठ भाजपा, कैलाश वर्गीय भाजपा, नरोत्तम मिश्रा भाजपा, तीन नहीं रह गई हैं। जब शुरू किया था तीन से शुरू किया था, आठ आठ भाजपाएं हैं, एट भाजपा इस समय मालूम नहीं।
यूपी में कितनी भाजपा है सर? एक योगी भाजपा और एक अमित शाह भाजपा।
यूपी में केशव मौर्य भाजपा, योगी भाजपा, अमित शाह भाजपा, ब्रजेश पाठक भाजपा, बेबी मौर्य भाजपा, मालूम नहीं कितनी भाजपा है, ओम प्रकाश भी अब उसमें घुस गया। मेरा कहना है कि ये लोग एक दूसरे से, और इस पे बात नहीं होती है, वो नैरेटिव होता है कि नहीं इन लोग आपस में नहीं है।
<chuckles>
एक बड़ा एक बड़ी भारी चीज हुई है, और आज नवेश शिको जो लखनऊ के हैं उन्होंने उस पर एक लंबा आर्टिकल लिखा है।
जी।
नीतीश जी ने को ने स्वयं काम लिया या जो भी उनकी रणनीति है, और ये जहां तक देखिए, अभी भी मैं ये मान रहा हूं कि सारा चीजें बेमानी रह जाएंगी अगर uttar pradesh आपसे के हाथ से छूट जाएगा।
जी।
अल्टीमेटली uttar pradesh में आपको को बीजेपी को रोकना है।
हाँ।
उसके लिए जो तत्कालिक रणनीति है जो पेपर में भी आ गई है, उसमें यह कहा जा रहा है, मुझे पहले लगता था कि बाय डिफॉल्ट है, जो उन्होंने खाबरी जी जो दलित वर्ग से आते हैं उनको हटा के अजय राय जो मतलब भूमियार हैं तो उनको अपर कास्ट से आ रहे हैं, उनको कांग्रेस ने बनाया है अपना अध्यक्ष।
हुँ। हुँ।
मुझे लगता था डिफॉल्ट है, लोग कह रहे हैं बाय डिजाइन है, वो आर्टिकल भी कह रहा है।
हुँ।
नीतीश जी के जिम्मे काम अब दिया ये गया है, नीतीश जी अपने जिम्मे काम ये लिए हैं, वो आके mayawati जी को INDIA में लाने की कोशिश कर रहे हैं। अब लोग बार बार गाली दे रहे हैं कि नहीं नहीं, नहीं वो रिलायबल नहीं है।
जी।
ये एक चीज याद रखिएगा, सतहत्तर में इंदिरा गांधी को हराने वाले राजनारायण एक बार कोर्ट में, एक बार चुनावी मैदान में असली आर्किटेक्ट ऑफ कांग्रेस और चरण सिंह को बनाने वाले राजनारायण थे। तो इसलिए ये कहना कि माया, mayawati रिलायबल नहीं है तो कौन रिलायबल है, कौन रिलायबल है?
जी। हुँ।
तो इसलिए ये ये बेमानी बात है। लेकिन अगर नीतीश जी इस चीज को ले, ले को कर ले जाते हैं uttar pradesh में, तो uttar pradesh के भी वही गठबंधन की हालत होगी जो बिहार में है। बीजेपी को लोग अभी बहुत लिबरल होके पच्चीस सीट कह रहे हैं ना, अगर सपा, बसपा, कांग्रेस, जयंत चौधरी, ये सब एक जगह अगर, और कम्युनिस्ट पार्टी की जो भी ताकत है एक जगह इकट्ठा हो जाती है, तो शायद बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल स्थिति होगी।
हुँ। हुँ।
वो केवल यूपी से ही इतनी सीटें हार जाएगी कि कहीं कवर ना कर पाए। एक बात कह के खत्म करूंगा, बीजेपी की घबराहट देख लीजिए, देख लीजिए। आज बीजेपी ये समझ गई मेरी सीटें नहीं बढ़ रही है, वो ज्यादा परेशान है कि ऑपोजिशन की सीटें ना बढ़े। वो वाई एस आर कांग्रेस के पास क्यों जा रही है? चंद्रबाबू नायडू फिर से एन डी ए में, वो बार बार एन डी ए में जाना चाह रहे हैं, उनको नहीं ले रही है। वो हर हालत में है कि किसी तरह से वाई एस आर उनके साथ आ जाए।
हुँ।
मैं मैं बात ये कह रहा हूं, अच्छा uttar pradesh की बात मैं एक और कह कह दूं, एक चीज समझिएगा, अभी uttar pradesh के पत्ते नहीं खुले हैं। मेरी निश्चित मान्यता है कि uttar pradesh से ही आके rahul gandhi इलेक्शन लड़ेंगे, अमेठी से, वायनाड से भी लड़ेंगे, क्योंकि वायनाड पे अगर अगर केरल में थोड़ा मान लीजिए प्रेशर, वो ध्यान नहीं रहता है, तो आज की तारीख में जो बीस सीटें हैं उनमें उन्नीस उसमें यू डी एफ के पास है, एक एल डी एफ के पास है, बीस में बीस INDIA के पास है।
हुँ। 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 हुँ।
uttar pradesh में आज की तारीख में INDIA के पास चार सीटें हैं, तो आपके पास चार सीट से अस्सी सीट का फासला है।
हुँ।
आपके पास केरल में क्या फासला है?
जी।
अरे भाई, आप कांग्रेस हार जाएगी, कम्युनिस्ट जीत जाएंगे, तो वो बीस का बीस इंटैक्ट रहेगा, वहां बीजेपी का कहीं कुछ नहीं होने वाला है, वहां एक एम एल ए नहीं उसका।
हुँ।
तो मुझे ऐसा लगता है कि अल्टीमेटली ये
बंगाल में भी कमोबेश यही होगा। दार्जिलिंग में भी खाता खुलने की गुंजाइश खत्म होती जा रही है अब बीजेपी के लिए।
नहीं, और महाराष्ट्र में लोग बात कर रहे हैं, महाराष्ट्र में आप आप इतनी बार बात किए हैं, मतलब व्यक्तिगत बातचीत, वानखेड़े कहते हैं कि अगर दस सीट आ जाएंगी बीजेपी की तो मैं पत्रकारिता छोड़ दूंगा।
वो कहते हैं दस सीट नहीं आ रही है महाराष्ट्र में आज की तारीख।
सर, मुझसे एक बीजेपी के नेता ने ही कहा था कि नितिन गडकरी जी को टिकट मिलेगा तो वो खाता खोल देंगे बीजेपी के लिए, अदरवाइज आगे की ग... कोई भी कुछ कहने के लिए तैयार नहीं है महाराष्ट्र में।
नहीं, मैं सिर्फ ये बात इसलिए कह रहा था कि ये जो नैरेटिव बनाया जा रहा है इकतीस और पहली को, एक चीज और देख लीजिएगा, इकतीस और पहली को के बाद आप INDIA का एक नया रूप देखेंगे। उनका जो समन्वय हुआ है ना, लोकसभा में समन्वय हुआ है, मोदी जी को आके मणिपुर पे बोलना पड़ा ना, नहीं तो मोदी कितने लोगों को, मोदी जी को सारी पराकाष्ठाओं को, आप स्पीकर को कितने लोगों को एक्सपेल करना पड़ा।
हम्म।
इकतीस और पहली के बाद केवल लोगों ही नहीं, लीडर ही नहीं, इनका समन्वय फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे भी होगा। और मुझे ऐसा लगता है कि इसके बाद मोदी जी की जो जो गुस्सा कह लीजिए, बौखलाहट कह लीजिए, वो और बढ़ेगी, बीजेपी के अंदर ही खींचतान और होगी।
हम्म।
और ये जो अभी लगता है ना कि नहीं नहीं बीजेपी, आप चार पांच हो जाने दीजिए इलेक्शन, क्योंकि अभी सबको लग रहा है भाई अगर लालू जी के पास जीरो सीट होके लालू जी भी बराबर के साथ बैठ रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं वो रिस्पेक्ट एक दूसरे के प्रति है ना, नहीं तो अगर सीट के हिसाब से होता तो कई लोग नहीं बैठते।
हम्म। हम्म।
तो वो रिस्पेक्ट है, लालू जी का वो रोल है, नीतीश जी का वो रोल है, इसमें कहीं कुछ नहीं है।
जी।
ये मुझे लगता है बीजेपी का प्रायोजित कार्यक्रम है कि उनको कह दो कि अच्छा ये है, वो गुस्सा है। नीतीश जी गुस्सा क्यों होंगे, उनका क्रिएशन है ये। नीतीश जी से गुस्सा कैसे हो सकते हैं, नीतीश जी से गुस्सा कैसे हो सकते
हम्म। नहीं, नीतीश जी गुस्सा नहीं है, गुस्सा होने वाली बात नहीं कही जा रही है।
हैं? नहीं नहीं बैंगलोर से जल्दी चले, नहीं बैंगलोर से जल्दी चले गए, नहीं नहीं बैंगलोर से जल्दी चले गए, वहां नहीं आए, वो गुस्से में कह रहे हैं मैं कर, अरे ये सब कहीं नहीं है, ये बीजेपी का सिर्फ प्रायोजित भ्रमजाल है जिसमें आप उसी में घूम के बीजेपी के ऊपर उंगली ना उठाएं, वो किस तरह से बीजेपी टूट रही है ये लोग देख लेंगे और वो दिख भी रहा है सब।
दरअसल बहुत सारे लोग इस बात को कह रहे हैं। हम्म। जी। आनंद वर्धन जी, थोड़ा सा ये लार्जर कॉन्टेक्स्ट में मेरा सवाल होगा। दो चीजें हम पोस्ट नाइंटी मंडल इवोल्यूशन के बाद अगर हम देखते हैं INDIA की पॉलिटिक्स को, तो दो चीजें उभर के आती हैं। कांग्रेस का जो एक बेसिक वो जो बेस हुआ करता था ब्राह्मण दलित मुस्लिम, वो बिखरा मंडल के साथ। कांग्रेस कमजोर हुई तो ब्राह्मणों ने साथ छोड़ा। ब्राह्मणों को कंसोलिडेट करने के लिए छियानवे आते आते अटल बिहारी वाजपेयी को फ्रंट पे लाया गया। दलित वोटर कांसीराम के साथ चला गया। माइनॉरिटी ने अपने आप को उस सोशल ग्रुप के साथ जोड़ा जिसका जातीय आधार बहुत बड़ा था। मोटे तौर पर कहें तो बिहार यूपी में एम वाई जुड़ा, राजस्थान में वो कांग्रेस के साथ इंटैक्ट रहा, मध्य प्रदेश में उतना बड़ा फैक्टर नहीं है। ये सारी चीजें हैं। ठीक इसके आगे यदि हम बढ़ते हैं तो एक अलग तरह का सोशल ऑर्डर मिलता है। जहां बहुजन समाज पार्टी के साथ uttar pradesh में देखें तो ब्राह्मणों ने अपने आप को कांग्रेस वाला फॉर्मेशन बसपा के नेतृत्व में दिखाई दिया, ब्राह्मण, दलित और एक कंसिडरेबल सेक्शन ऑफ मुस्लिम्स।
जी,
ठीक इसी तरह सपा के साथ आप देखें तो उनके अजगर समीकरण के साथ एक कंसिडरेबल सेक्शन ऑफ मुस्लिम दिखाई दिए। अजीत सिंह होते थे तो जाट भी होते थे, इसलिए मैंने अजगर कहा। तो एक अलग तरह का इन दोनों सोशल ऑर्डरों को ब्रेक करने के लिए बीजेपी ने narendra modi को लाया। पोस्ट अन्ना मूवमेंट narendra modi को दिल्ली लाया गया, जब एंटी कांग्रेस की एक हवा चल रही थी पूरे देश में। अब उस ऑर्डर को तोड़ने की बात है कि narendra modi के साथ जो सोशल ग्रुप्स इकट्ठे हुए, उन सोशल ग्रुप्स को ब्रेक करने का कोई फॉर्मूला विपक्ष के पास जब तक नहीं आएगा तब तक विपक्ष narendra modi को या भारतीय जनता पार्टी को तमाम तरह के गवर्नमेंट के फेल्योर के बावजूद हरा पाने में सक्षम नहीं होगा। ये बात एकदम क्लियर है। क्या आपको लगता है कि कांग्रेस पार्टी ही नहीं बल्कि ये छब्बीसों दल जो इकट्ठा है वो दो सौ पैंतालीस लोकसभा सीटों वाले हिंदी भाषी भारत के लिए, जिसमें एक सौ चौरासी सीटें अकेले बीजेपी की है, अलायंस को छोड़ दीजिए, उसके लिए इनके पास कोई रणनीति होगी या मुंबई में दो दिनों तक इस पर भी कोई मंथन होगा?
आपने बहुत से सवाल हो गए हैं और बहुत सी चीजें हैं, तो उसको बांधने की कोशिश करूंगा, एक एक करके कर रहा हूं, उसी में आपका सवाल वो भी हो जाएगा।
जी
मेरे हिसाब से दो मुद्दे प्रमुख हैं, महंगाई, बेरोजगारी है, लेकिन उससे ज्यादा प्रमुख मैं जो समझता हूं और जो जो जन, और देखिए इस समय जनता आगे चल रही है, नेता आगे नहीं चल रहा है।
जी।
जनता आगे चल रही है, नेता उसको फॉलो कर रहा है।
हम्म,
संविधान और सांप्रदायिकता, ये इस देश के लिए इस समय मूल सवाल है, क्योंकि आप जिस तरह से वो हिंदुत्व कहिए कुछ कहिए, वो संविधान को आप चेंज करने के बाद आप मूल संविधान की ही बात कर दे रहे हैं।
हम्म, हम्म,
तो मेरे हिसाब से संविधान इस समय मूल प्रश्न है और दूसरा सांप्रदायिकता मूल प्रश्न।
हम्म,
ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये दोनों चीजें अगर आप कर लेंगे तो लार्जर चीजें अपने आप कवर हो जाएंगी।
हम्म, हम्म,
मैं एक बात से आपकी अग्री नहीं करता हूं कि बीजेपी मोदी को लाई, मोदी बीजेपी में जबरदस्ती घुसे। मोदी ने जिस तरह से गडकरी का इस्तीफा हुआ, जिस तरह से राजनाथ सिंह आए, जिस तरह से राजनाथ सिंह से प्रपोज कराया गया, जैसे आप कह रहे हैं कि बहुत सी चीजें यहाँ नहीं कही जा सकती हैं, जिस तरह से बहुत सी चीजें हुई और वो उन्होंने कब्जा किया, और ये कब्जा उन्होंने दो हज़ार, मेरे हिसाब से मेरी जितनी याददाश्त है, हिंदुस्तान का अकेला प्राइम मिनिस्टर, लोग जवाहरलाल नेहरू को कहते हैं, लेकिन जवाहरलाल नेहरू को अगर किसी ने प्रपोज किया बाय डिजाइन बाय वो बीजेपी के लोग हो तो गांधी थे, लेकिन उसके बाद हिंदुस्तान के किसी प्राइम मिनिस्टर ने मैनेज करके प्लान करके उस गद्दी तक नहीं पहुंचा है।
हम्म, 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 हम्म,
अकेला एक एक व्यक्ति narendra modi है जो दो हज़ार दो में जब गोधरा में लोगों की हत्या हुई, लोगों का नरसंहार हुआ, तो उन्होंने उस दिन से अपना डिजाइन करना शुरू किया और वो धीरे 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 brick by brick, brick by brick, brick by.
हम्म, हम्म। नहीं, यहाँ एक चीज मैं कहना चाहूंगा सर, माफी चाहूंगा आपको रोक रहा हूं। narendra modi जब मुख्यमंत्री बने थे, आप याद कीजिए, सात या आठ अक्टूबर दो हज़ार एक था, उसके तकरीबन बीस पच्चीस दिन पहले वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर नाइन इलेवन की घटना हुई थी। नाइन इलेवन की घटना ने पूरी दुनिया में एक एंटी इस्लाम सेंटिमेंट को उभारा और उस सेंटिमेंट को भारत में बखूबी किसी ने अपने पक्ष में भुनाया तो गोधरा और गुजरात के दंगों के साथ महज तीन या चार महीने बाद नए बने मुख्यमंत्री narendra modi ने भुनाया। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं एक सोशल ऑर्डर का, एक सोशल सेंटिमेंट का पता था narendra modi को कि अगले दो दशकों की राजनीति हिंदुस्तान में इसी सेंटिमेंट पर चलनी है। लिहाजा उन्होंने पहला भाजपा का नेता मैंने देखा, अटल बिहारी लाल कृष्ण आडवाणी को भी मैंने देखा कि एंटी मुस्लिम बहुत बोलते हुए नहीं देखा, राम मंदिर के साथ जुड़े हुए थे मुद्दे पर। बहुत बेशर्मी के साथ आप कहें तो हिंदू मुस्लिम की राजनीति को करते हुए, सरेआम नफरत की भाषा का इस्तेमाल करते हुए, न्यूटन के तृतीय गति नियम जो है, थर्ड लॉ ऑफ मोशंस, उसका उदाहरण तक उन्होंने गुजरात दंगों में किया। यानी ब्रांडिंग अपनी इस तरह से की कि हम हमारा परसेप्शन एक मुस्लिम नफरत पर आधारित हिंदू नेता की बने। ये तो एक ऑर्केस्ट्रेट तरीके से लग रहा है देख करके।
नहीं नहीं, मैं अपनी बात पूरी कर लूं। मेरा सिर्फ कहना यह है कि दो हज़ार तीन में, दो हज़ार दो में गोधरा के बाद जिस तरह से उन मृत लोगों के शरीर को घुमाया गया, अब वो सोशल ऑर्डर ऑर्डर नहीं था, वो शुद्ध और शुद्ध एक प्लानिंग थी कि हम इस तरह से इन, इन डेड बॉडीज को घुमाएंगे, ऐसे नफरत होगी, ऐसे जलवाएंगे, ऐसे कटवाएंगे, और वहां पे जितनी वो और जिस तरह से मैनेज किया गया, समय नहीं है तो इसलिए मैं उस पर ज्यादा नहीं बोल रहा हूं, मैं इसको यहीं पे समाप्त कर दे रहा हूं।
जी। हम्म। हम्म।
मोदी जी बाय प्लानिंग वो प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठे, बीजेपी उनको नहीं लाई थी, ये बिल्कुल क्लियर है। मैं एक दो चीजें इसलिए कह दूं क्योंकि मीनू जैन जी ने एक बात कही और मैं उस पर, वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन वो कभी भी देश का मुद्दा नहीं बनेगी। अग्निवीर योजना, अग्नि ये ये लोगों की दिक्कत क्या है कि ये लोग शायद ये समझते ही नहीं है इन्होंने क्या किया।
हम्म। हम्म।
अग्निवीर योजना की बाकी समस्याएं छोड़ दीजिए कि वो चार साल में क्या होंगे, लौट के वो दूसरे वैगनार बन जाएंगे, वो क्या क्या होगा, वैगनार बन जाएंगे, ये सब छोड़ दीजिए।
जी।
आपकी जानकारी के लिए और दर्शकों को ये समझना जरूरी है, हिंदुस्तानी आर्मी का और और ब्रिटिश आर्मी का सबसे अभिन्न अंग गोरखा रेजिमेंट होती थी। गोरखा हमारे यहाँ लगातार नेपाल से हमारे यहाँ आते थे और आज से नहीं पिछले सौ साल से ज्यादा से हिंदुस्तान की सेना की रक्षा कर रहा है, हमारी सीमा की रक्षा कर रहा है।
जी। हम्म।
दुनिया में कहीं नहीं है कि दूसरे देश का नागरिक आपके लिए अपनी जान दे रहा हो।
हम्म।
One of the most best fought regiment in the world.
hmm.
आपने ये कर दिया है, नेपाल ने अपने यहाँ उन लोगों, क्योंकि चार साल के लिए नेपाल कहता हम नहीं कर पाएंगे, हमारे यहाँ आके गुंडे बनेंगे। आज पूरी गोरखा गोरखा जो है चाइनीज, एक मिनट अभिषेक जी, मैं एक मिनट अभिषेक जी मैं कंप्लीट कर एक मिनट में कंप्लीट कर लूं क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है लोगों के लिए समझना।
आप डरा रहे हैं सर, भिलारी को डरा रहे हैं, इनके इनके जिले से बहुत लोग हैं। जी।
ये सारी गोरखा जो है वो आपके यहाँ जीरो है, वो सब चाइनीज चाइना में अब रिक्रूट हो रहे हैं। आपने देश को ले आके कहाँ खड़ा कर दिया। ये ये लार्जर इशू इसलिए है क्योंकि ये मोदी जी बिना जाने जो काम में काम कर रहे हैं या जाने अनजाने में कर रहे हैं, उनको शायद अंदाज नहीं है। मैं एक चीज इसलिए कह के खत्म करूंगा क्योंकि वो चीजें जरूरी हैं।
जी।
पिछड़ों की बात आप कर रहे हैं, आप बार बार कर रहे हैं और ये हो रहा है कि नहीं नहीं मोदी जी बहुत अच्छा पिछो, कांग्रेस सामने खड़ी हुई है ना, कांग्रेस सामने खड़ी है, कांग्रेस के चार चीफ मिनिस्टर हैं, कौन कौन सी जात के हैं?
हम्म।
सीतारमैया किस जात को रिप्रेजेंट करते हैं?
ओबीसी, तीन ओबीसी
छत्तीसगढ़ के बघेल किस जात को रिप्रेजेंट करते हैं? और अशोक गहलोत किस जात को रिप्रेजेंट करते हैं?
ओबीसी
और हिमाचल प्रदेश में क्योंकि वो केवल राजपूत या ब्राह्मण ही वहां नब्बे परसेंट लोग हैं, इसलिए वहां सुक्खू है।
नहीं, अब इसका मैं, मैं आपको एक काउंटर मैं मैं इसका आपको जानना चाहूंगा, बहुत अनुभवी व्यक्ति हम लोगों की तुलना में, हमारी तुलना में।
मैं मैं कहना ये चाह
मैं जब वीपी सिंह की लहर आई थी तब तो राजीव गांधी ने राजपूत मुख्यमंत्रियों की पूरी फौज उतार दी थी लोकसभा चुनाव के पहले। अर्जुन सिंह को भेजा गया, सत्येंद्र नारायण सिंह को भेजा गया, वीरभद्र सिंह थे, तो पूरी पलटन उतारी हुई थी। तो क्या हुआ था उससे? जब ऊपर चुनाव ओबीसी नेता का लोग प्रधानमंत्री चुनने के लिए वोट दे रहे हैं, तब तो मोदी फिर बरगला के ले जाएंगे।
मैं
सवाल ये है ना।
मैं फिर से उसी बात मैं फिर से उसी बात को कर दूं, आप सतहत्तर, नवासी और चौदह को इक्वेट नहीं कर सकते। चौदह में कोई मूवमेंट नहीं हुआ था। चौदह में ये बात बिल्कुल गलत है कि चौदह में कोई मास मूवमेंट हुआ था और वो मास मूवमेंट बन गया था जन आंदोलन में।
हम्म। जी।
सतहत्तर का जन आंदोलन था। नवासी में फिर जान लीजिएगा, ये बिल्कुल सही बात है कि वीपी सिंह के नाम पे वोट मिला था, लेकिन एक चीज और याद रखिएगा, जनता दल को सीटें मिली थी एक सौ तैंतालीस नवासी में, उससे ज्यादा सीटें दो हज़ार चार में कांग्रेस को एक सौ पैंतालीस मिली थी।
हम्म। हाँ।
तो वो लार्जर गठबंधन की बात थी, वो जन आंदोलन ऐसा नहीं था कि दो सौ नब्बे सीट वीपी सिंह को मिल गई थी।
जी। जी।
मैं कहना ये चाह रहा हूं, अंतिम बात कह के खत्म करूंगा, नीतीश कुमार मेरे घनिष्ठ रहे हैं।
हम्म।
नीतीश कुमार के साथ छियानवे के इलेक्शन में यूपी में घुमा हूं।
हम्म। हम्म।
घाटमपुर में उन्होंने जबरदस्ती कुर्मी को दिया, नीना सिंह को उन्होंने जबरदस्ती बाराबंकी में दिया। नीतीश कुमार के कुर्मी, भाई नीतीश कुमार के जो आज जिस वोट को वो एड्रेस करते हैं वो कुर्मी वोट है, और उस कुर्मी वोट को वो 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 बिहार से बाहर एड्रेस नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म।
हार्दिक पटेल आज यूपी में कुर्मी वोट को नहीं एड्रेस करते हैं, वो गुजरात में उनका है।
जी।
ये कहना मैं जो मैं समझता हूं, जिस तरह से मैं राजनीति देख रहा हूं, rahul gandhi और खड़गे हो सकता है कि बिहार में वो दो ही लोगों को करते हो और नीतीश कुमार दो लाख को करते हो, लेकिन अकेले ये दो व्यक्ति ऐसे हैं जिनका पैन इंडिया वोट को प्रभावित करते हैं।
हम्म। हम्म।
rahul gandhi हो सकता है एक वोट बढ़ाया, और ये नैरेटिव कि मोदी के सामने कौन होगा, कभी ऐसा नहीं था।
हम्म।
सतहत्तर में कौन की कोई सामने था क्या?
हम्म।
जयप्रकाश नारायण प्राइम मिनिस्टर बनने वाले थे? नहीं कोई था।
नहीं।
नवासी में वीपी सिंह के नाम पे वोट जरूर मिल रहा था, लेकिन एक समय चंद्रशेखर और देवीलाल भी खड़े हो गए थे कि नहीं नहीं हम लोग। मेरा सिर्फ कहना यह है कि ये नैरेटिव गलत है, क्योंकि ये नैरेटिव कि मोदी के सामने कौन, ये अलोकतांत्रिक है, ये बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है।
हम्म। हम्म।
तो आज की तारीख में इस, और ये कहीं कोई नहीं है जो नीतीश कुमार का कंट्रीब्यूशन है, उसके बिना शायद इंडिया का इंडिया रहता भी नहीं जिस स्वरूप में है।
हम्म।
लेकिन हैविंग सेड that, ये लार्जर चीजें हैं और मेरे मेरे हिसाब से इन लोगों का लार्जर दिल भी है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि वो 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 छोटा दिल है, लार्जर दिल है, और इस तरह की कोई कहीं समस्या नहीं आएगी।
कौन कन्वेनर बनेगा, कौन चेयरमैन बनेगा, ये छोटी बातें हैं।
हम्म।
इंटरेस्ट यह है कि उनको मोदी जी और बीजेपी को केंद्र से हटाना है। मुझे लगता है कि उसमें कहीं कोई ऐसी दिक्कत नहीं होनी चाहिए।